मैं गुड़ के लड़्डू बनाने जा रही हूं अब यहां पर गुड़ के लड़्डू बनाने के लिए जिस जिस्तावागरी की आवा सकता परती है तो देखिए यह मैंने पीपरा लिया है अभी मैं इसको मिक्सी में अच्छे से पीश लूँगे और जितने भी मसाले सब मैंने अच्छे से धुल लिये हैं और इनको सुखा के अच्छे सोद कर चोटे चोटे पीश कर लिये हैं यह मैंने काजू लिये हैं यह बादाम है एक कटोरी एक कटोरी चिरोंजी है एक कटोरी किसमेस है और यह मैंने एक कटोरी मुंभली लिया है यह जो दोप्ट ने दोप्ट नहीं डाला है क्योंकि मताना अवक्ष थो थोड़ी सी मुंञ फली लेघा और एक कटोरी यह झारा खे हैं और एक कटोरी घी ले लिया है यह मेरा सोला वाला गुड्ट है मैंने चार-पांच लड्डू बनाने के हिसाब से गुड्ड लिया है और पिर जिसे साब से आप गुड्डू बनायों हिसाब से मसाला भी ले लीजिएगा मैंने गुड़ को इस कलाई में डाल लिया है थोड़ा सा धी मियाज पर सेक ले रही हूँ अब मैं इस दूसरी कलाई में थोड़ा सा घी डाल रही हूँ और सा भी मसाले सेक रही हूँ अब में चरॉबी को सेक रही हूँ अब में इसी मेज को गुड़ में डाल दे रही हूँ आप मैं थोड़ी सी मुंभाली सेक रही हूँ अब में इस मुंह निकाल लिया है यही शुख सुखिं है अब जब इस थंडी हो जाएंगी तो थोड़ा सा इनको दरगर मिक्सी में पीस लेंगे अब इस खारओ को भी सेक रही हूँ मेरी खारक भी शिख चुकी है और मैं इनको निकाल ले रही हूँ हमेसी कडाई में डाल ले रही हूँ अब इन पाजु को भी सेट ले रही हूँ अब मेरी खाजु भी शिख चुकी है और इसी कडाई में डाल ले रही हूँ अब मैं एक किसमेस सेट रही हूँ किसमेस भी शिख चुकी है रही हूँ किसमेस को भी शिख रही हूँ अब मैं इस किसमेस को भी शिख रही हूँ इन पादाम को सेख रही हूँ इन पादाम भी शिख चुकी हूँ इन पादाम को भी शिख रही हूँ इस मारियल को भी शिख रही हूँ थोड़ा सा अब मैं इसमें थोड़ा सा पीपरा मिलार ले रही हुए मैंने पीस लिया था चाल लिया और अच्छा मिक्सकाल ले रही हुए इसमें थोड़ा सा घी भी डाल ले रही है इस परकार मेरे यह लड़ू तैयार है और यदि लड़ू नहीं बादना है तो यह मसाला भी रख सकते हैं और खा सकते हैं जैजनें साथ जैजने साथ